हेलो जी, आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी, टेस्टी और हेल्दी मखाने का रायता। जी हाँ, सेहत से भरपूर makhana raita. रायता तो हम गर्मी में डेली खाते हैं, पर मखाने का रायता आप ट्राई करके देखें, बहुत अमेजिंग होता है हमारी हेल्थ के लिए। makhana तो हम सबको पता ही है कि कितना फ़ायदेमंद है और गर्मियों में आपको ठंडक भी देगा। इसे बनाने के लिए एक कप makhana लेंगे। makhana अच्छी क्वालिटी का लें। अब एक पैन में मखाने को भूनेंगे मीडियम फ्लेम पर, जब तब तक भूनेंगे जब तक ये क्रंची ना हो जाए। makhana अच्छे से भून गया है, इसे हाथ से तोड़कर देखेंगे, अगर क्रश हो रहा है तो बिल्कुल परफेक्ट है रायते के लिए। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मखानों को एक बाउल में निकाल लेंगे। अब लेंगे दो कप दही। दही मीठा होना चाहिए, अच्छी तरह से फेंट लेंगे। लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए, क्रीमी सा होना चाहिए। ये अभी थोड़ा थिक है, रायता थोड़ा सा पतला ही होता तो ज़्यादा अच्छा है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा ही मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे मसाले। स्वाद अनुसार सफ़ेद नमक डालेंगे, काली मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक। मैंने यहाँ धागे वाली मिश्री को पीस लिया था, एक चम्मच वो डाल देंगे और थोड़ी सी ही हरी मिर्च कूट कर डालेंगे। हरा धनिया ऐड कर देंगे। अब भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इन सारी चीज़ों का रायते में। जो मखाने रोस्ट करके रखे तो वो इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स कर देंगे। मखाने हमारी बॉडी में कैल्शियम की कमी को दूर करते हैं और जोड़ों की प्रॉब्लम को ठीक करते हैं। पाँच सात वैसे खाएं या फिर रायता बनाकर खाएं। अपनी रेगुलर डाइट में इसे ज़रूर शामिल करें। ऊपर से अनार के दानों से गार्निश करेंगे और साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे। लो जी, तैयार है हमारा हेल्दी, टेस्टी और इजी makhana raita. आप भी बनाएं और इंजॉय करें। Thanks for watching my video.